हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardeningwithkirtiverma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। ये फ्लावर्स जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये nasturtium के फ्लावर्स हैं और ये विंटर सीजन के बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावर्स आते हैं, बहुत कम केयर मांगते हैं ये प्लांट्स। तो चलिए आज इसी का मैं सीड लगाऊंगी और ये जो वीडियो क्लिपिंग है वो पिछले साल का है फ्रेंड्स। और मेरे पूरे गार्डन में मैंने बहुत सारे सीड्स से प्लांट्स ग्रो किए थे फ्रेंड्स। तो इस सही समय है इस समय nasturtium के सीड्स को लगाने का। तो मेरे पास दो वैरायटी के थे फ्रेंड्स, एक ऑरेंज और पीला, दोनों के सीड्स मैंने कलेक्ट करके इस पाउच में रखा है। तो चलिए आज इसे लगाती हूँ। अभी सही समय है फ्रेंड्स nasturtium के सीड्स को लगाने के लिए, क्योंकि दिन में थोड़ा गर्माहट रहती है और रात में टेम्परेचर कम हो जाता है। तो ये सही समय है सीड्स को लगाने के लिए। और इसके जर्मिनेशन में काफ़ी समय लग जाता है, 10 से 15 दिन का समय लग जाता है, कभी-कभी 20 दिन का भी समय इसमें लग जाता है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं अब लगाती हूँ इसके सीड्स को। देखिए फ्रेंड्स, सीड कुछ इस तरह के होते हैं और इसमें जब थोड़ा जल्दी जर्मिनेशन हो उसके लिए हम लोग को इसको पानी में भिगोना पड़ता है। तो मैंने रात भर इसे इस कंटेनर में डाल के छोड़ दिया था फ्रेंड्स। अब ये कुछ फूल गए हैं, अब मैं इसमें लगाऊंगी इसको मिट्टी में। ऐसे करने से होता है कि इसके जो ऊपर का जो कवरिंग है थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है और जर्मिनेशन में थोड़ी आसानी होती है। तो सीडलिंग मिक्स बनाने के लिए मैंने अपने गमले की पुरानी मिट्टी लिया है, एक पार्ट और एक पार्ट कोकोपीट और एक पार्ट मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया है, यानी समान मात्रा में मैंने तीनों को लिया है। अब सबको मिक्स करके इस कंटेनर में मैं भर दूंगी। यह मेरा पुराना कंटेनर है फ्रेंड्स, तो बहुत ज़्यादा मिट्टी इसमें मुझे नहीं भरनी है, यहाँ तक ही मैं मिट्टी भरूंगी। उसके बाद इसमें सीड्स को लगाऊंगी फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें भरती हूँ मैं मिट्टी और भर के आप लोगों को दिखाती हूँ। पहले मैं सारे मिट्टी, कंपोस्ट और कोकोपीट को मिला के अच्छी तरह से मिला लूँगी और उसके बाद इस कंटेनर में भर दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सीडलिंग मिक्स को इस कंटेनर में भर लिया है और सीड्स को पानी से निकाल लिया है फ्रेंड्स। और जितने बड़े सीड्स हैं उसके जस्ट डबल गहराई में इसे लगाना होगा। तो देखिए ये सीड्स को मैंने लिया है, इसे जस्ट डबल मैं एक गड्ढा बनाऊंगी अपनी उंगली की सहायता से और फिर मैं इसमें सीड्स लगा दूँ। इस तरह करके मैं सारे सीड्स लगाऊंगी फ्रेंड्स।
और फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखना है कि इस पॉट में हमेशा मॉइस्चर मेंटेन रहे। जैसे भी मॉइस्चर ख़त्म होगा फ्रेंड्स, तो सारे सीड्स फिर से हार्ड हो जाएंगे और जर्मिनेशन बिल्कुल नहीं हो पाएगी। तो हमेशा इसको मॉइस्चर इसमें मेंटेन रहने के लिए आप ऐसे जगह इसे रखें वाटरिंग करने के बाद, जहाँ इसे दिन की गर्माहट भी मिले और छाया भी मिले। और समय समय पर इसे देखते रहना है कि इसमें मॉइस्चर ख़त्म तो नहीं हो गया है फ्रेंड्स, क्योंकि इसके सीड्स काफ़ी हार्ड होते हैं। अब मैंने लगभग सारे सीड्स लगा दिए हैं और उंगली की सहायता से मैं इसे थोड़ा सा प्रेस कर देती हूँ। और इसके ऊपर मैं अब थोड़ी सी मिट्टी की लेयर डालूँगी। तो मिट्टी की लेयर बहुत मोटी नहीं डालनी है फ्रेंड्स, उतनी ही डालनी है जितनी आपके सीड्स की मोटाई हो। बहुत ज़्यादा मिट्टी डालने से जर्मिनेशन होने में भी दिक्कत आती है, क्योंकि सीड्स अंदर दब के रह जाते हैं। अब मैं इस साफ फंजीसाइड मिले हुए पानी से इसे वाटरिंग कर दूंगी, ताकि जर्मिनेशन के दरमियान कोई भी फंगस इसमें ना लग सके, क्योंकि मॉइस्चर बना रहता है तो फंगस लगने का डर रहता है फ्रेंड्स। अब इस पॉट को मैं एक पॉलीथीन सीट से कवर कर दूंगी फ्रेंड्स। पॉलीथीन सीट से कवर करने से होता है कि इसमें मॉइस्चर मेंटेन रहता है और सीड के जर्मिनेशन में आसानी होती है। तो देखिए, इस पॉलीथीन सीट से मैंने इसे कवर कर दिया और इसे ऐसे जगह रख दूंगी जहां दिन की हल्की सी इसे धूप लगती रहे, ताकि इसे जर्मिनेशन में आसानी हो। तो चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही। फिर अपडेट के साथ मिलते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा friends. Bye friends, take care, happy gardening.